नमस्कार मित्रों, आज हम आपको लेकर आए हैं एक दिलचस्प कहानी जो hostel की जिंदगी के बारे में है। तो चलिए इस कहानी की शुरुआत करते हैं।
हमारी कहानी की शुरुआत एक नए hostel के पहले दिन से होती है, जब हमारा प्रमुख पात्र अर्जुन अपने hostel के लिए रवाना होता है। अर्जुन जल्दी ही अपने hostel के दोस्तों से मिलता है और यह सबसे पहले डे ही वहां की दोस्ती की शुरुआत होती है। hostel के दोस्तों के साथ अर्जुन करता है बेहद धमाल मस्ती। उनकी हंसी, बकबक और बहुत सारी यादें बनती हैं। लेकिन hostel के दिन न केवल मस्ती और खेल में होते हैं, बल्कि पढ़ाई में भी समय दिया जाता है। अर्जुन और उसके दोस्त एक दूसरे की सहायता करते हैं। hostel के दिनों में कई मुश्किलें आती हैं, लेकिन अर्जुन और उसके दोस्त कभी अकेले नहीं होते। वे साथ होते हैं हर दर्द और सुख के पल में। और आखिरकार आता है वो दिन जब hostel के दिन खत्म होते हैं। दोस्तों के बीच की दोस्ती हमेशा के लिए बन जाती है, लेकिन विदाई का दिन हमेशा दिल को छू लेता है। तो यह थी हमारी hostel की मस्ती और दोस्ती की कहानी। हमें उम्मीद है कि आपको यह कहानी पसंद आई होगी। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ बने रहें नई कहानियों के लिए।